मुझे पता है पर तुम्हें कोई मज़ा नहीं आएगा अगर तुम जाओगे भी तो तुम्हें स्वेमिंग बिल्कुल नहीं आती नोबिता लेकिन मैं जाना चाहता हूं अगर ऐसा ही है तो मैं भी नहीं जा रही हूं देखो शिजुका तुम्हें नाराज होने की जरूगत अगरनमधा को छोड़कर नहीं जा सकती अंगर हूं अगर तुम कहती हैं तो भी लेड़े चलेंगे भी, चुझा जॉका, वह Steek की हूं' सुनियों हमें योजोवान आइलेन वाली लेके जा रहा है हम लोग वहाँ स्विमिंग करेंगे क्या आईइलेन्ड पर सुमिंग करेंगे हां शिजुका ने सुनियों और जियान को मुझे साथ ले जाने साथ चल चकते हो तो मैं वहाँ सब तुम सब बस अब तो गर्वियों का इंतिजार है एसा मत कहो नहीं नोबिता तुम ऐसे आलत में पिल्कुल नहीं जा सकते नोबिता तुम्हें 104 डिग्री बोखार है तुम कैसे जा सकते मुझे पता है तुम्हें कैसा लग रहा है लेकिन नोबिता मैं जाओंगा मुझे छोड़ो नहीं पिल्कुल नहीं अब अपनी जिर्ट छोड़ तो नोबिता देखो नोबिता तो आ नहीं सकता इसलिए मैं भी उसकी देखपाल के लिए घर पर ही रुक रहा हूँ उसको कब से जाने का इंतजार था बेचारा किस्मत खराब है उसकी मुझे तो पहले ही पता था जब हम उसे ले जाने वाले थे हे शिजुका एक आइडिया है नोबिता की जगे पर तुम इसे ले जा सकती हो देखो सब्सिट्यूट टेलेवेजिन ए इसलिए जाने से काम हो जाएगा हाँ देखो तुम मुझे पर भरोसा करो तो ठीक है नोबिता से कहना अपना ख्याल रखे ओके तुम लोग भी खूब बज़े करना देखो वो लोग चले गए मैं एक अच्छे लड़के की तरह चुप-चाप लेटा रहा ना तुम्हें कम से कम दो दिन और आराम करना चाहिए इस ट्रक जियां सुन्यों शिजुका आइलेंड पर मज़े कर रहे होंगे लेकिन मैं अखेला यहां पर लेटा हुआ हूँ तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो जब तक हमारे पास यह है हम ट्रिप को यही से इंजॉय करेंगे एक टीवी लो इसे अपने सर पर मैं सब को देख सकता हूँ वो सब कहां पर है नोबिता मुझे लगता है कि सब पहुंच चुके है क्या हुआ क्या बात है शिजुका नोबिता की आवाज सुनी ऐसा तो होई ही नहीं सकता शिजुका तुम्हारा वेहम है ठीक कह रहे हो अब सुनो तुम्हारा कमरा माई तरफ है शिजुका चलो हम अपने अपने स्विमिंग के कपड़े पहल लेते हैं मेरी भयाल से इतना काफी है हाँ ठीक है मैं आ गई ओ हाई शिजुका अरे ये क्या तुम इस चीज को यहाँ पर भी ले आई अब इसे पिता का है चलो कोई बात नहीं आप स्विमिंग करने चलते हैं हाँ चलो है हाँ तुम देखने में कोई मजा नहीं आता है तुम चेरना चाहोगे हाहां क्यों नहीं जरूर तो फिर हाँ ये क्या हो रहा है वो दरसल मैंने किया क्या है कि यू जोहान आइलेंड पे तुम्हारा बॉड़ी डबल बनाया है क्या मतलब तुम कूच सकते हो और मजे ले सकते हो अच्छा ये जाओ ताकि तुम जल्दी से ठीक हो जाओ ठीक है लेकिन एक बात है तुम बिस्तर में रहकर भी सब कुछ कर सकते हो ओके ये तो बहुत अच्छी बात है चलो अब में चला मुझे तो पानी में बहुत मज़ा रहा है पानी बहुत थंडा है अरे हैं दोब रहा हूँ डूरे मॉन कुछ करो अरी हाँ नूपिता को तो स्विम्स आती ही नहीं है प्लीज जढूरे मुझे बचा लो मैं डूब जाओं गा प्लीज तुम नहीं डूप सकते क्यूंकि असल में तो तुम अपने बेट पर हो यह हाँ सही कह रहे हो मैं तो बहुत नादान तो दबाओ क्या यह वाला डोरेमॉन हाँ यह यह तो कमाल हो गया इस तूप कंडक्टिब प्रोपॉल्शन की बज़े से तुम त्यार सकते हो कि अब अब हम लोगों प्रेस लगाएंगे अखे उड़ा सब्सक्रावन है पार पार ने जो तो कुछ तुम तो कमाल हो समझ नहीं आता के तुम इतनी तेज कैसे तायर सकती हो यह कैसे हो गया दरसल यह तो मुझे भी नहीं मालूम यह तो मज़ेदार है डोरेमॉन मैंने अपनी पूरी जिन्दगी में इतनी स्विमिंग कभी भी नहीं की है तुम्हें जल्दी से ठीक हो ना होगा ताकि इस साल तुम भी स्विमिंग कर सको सही कहां डोरेमॉन मैं ऐसा ही करूंगा गर्म रेट थिंडी हवा और हल्की लहरों की आवाजे यह ओशन कितना सुन्दर है अब इस सुख में हैं तुमने सही कहा हां यह मेरा वहम होगा तद नहीं नोबिता कैसा होगा आशा है की ठीक होगा शुजू का दिल से मेरी कित्ती परवा करती है वह मेरी एक बिल्कुल सच्छी दोस्त है वह तुमारे बिना क्या करूंगा शुजूका देखो सुनियो वेटा मैं तुम्हारे डाइट के साथ आफिस जा रही हूँ तुम अपने ख्याल रखना चुत्तियों में काम मुझे बिल्कुल पसंद नहीं देखो मैं शाम तक घर वापस आजाओंगी तब तक तुम अपने दोस्तों के साथ खेलना ठीक है ओके बाइबार तुम हो तब tasting उन्हें फिक्र है मैंने वो गेम अभी अभी खरी दी है और मैंने उस गेम से एक भी बार नहीं खेला है मैं ये तुम्हें बात में दूख अभी कूछ और काम करो यह हमेशा ऐसा ही रहेगा, इतना बोरिंग है, मुझे लगता है कि मुझे अपना हॉमब्उबग करना चाहिये। तुम अपना हॉमबग भिलाए हो, अच्छे बात है। मॉम कहती हैं कि अगर होमबग करने का काम पहले करनो तो बात किने बिल्कुल फ्री हो जाते हो जो पहले नहीं करते उन्हें वेकेशन के आखर में परिशान होना पड़ता है मेरा मूद मत खराब करो लेकिन मैंने क्या किया है क्या ऐसा कुछ नहीं जो हम एक साथ के मैंने सोच लिया है तुम बस थोड़ी देर इंतसार करो तुम्हें मैं एक सप्राइज दूँगा ओके तो अब तयार हो जाओ मैं यहाँ इस विकेशन विला में सुनियों और शिजुका के पेरेंट्स के सम्मान में एक गाना गाऊंगा यह मेरी जिंदगी का एक बहतरीन गाना होगा क्या हुआ नोबिता तुम ठीक तो हो ना क्या हुआ बताओ दरसल जियान गाना गा रहा है क्या कहा दोरेमोन हम क्या कर सकते हैं पता नहीं नोबिता लेकिन हम यहां बैटकर तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं अब शिजुका का क्या होगा तो आब आपके हम सोच रहे थे बिचारा उसका जाने का बहुत मन था सच में हाँ अच सुभा उसने बहुत परिशान किया काऊफीवर होने के बाद भी जाने की जिद कर रहा था अब चशक्र हो아니 же क immersion की मॉम को यहां बुला लो थीक है क्या का यहां बुला लो शिजुका को जीउजी बिखानकर गाने से बचाने का हमारे पास यही तरीका है डॉरेमॉन जिजुश्वाक कर सूआ हम आप जियान को आईलेंड पर देख पाएंगी अच्छा ठीक है जीने का सही धंग सीखो आने जाने पहचाने क्योंकि मैं हूँ जीयान पुरे जीने का सही धंग जीयान बंद करो अपना काना यह तो मॉम की आवाज है मॉम कहा है आप फौरान अपना काना बंद करो अरी यह क्या चीज है तुम्हारी मा अगर तुमने दूसरों को परिशान किया तो तुम्हारी खैर नहीं प्लीज प्लीज मॉम मैंने सुन लिया मुझे माफ कर दीजिए प्लीज मॉम मैं आगे से ऐसा नहीं करूंगा दुकान पर तुम्हारी दे बहुत सारा काम है वापस आने पर काम करने के लिए तयार रहना तुम बिमार भले ही हो लेकिन तुम मेरे ग्यादर्स का इस्तमाल करना अच्छी तरह जान गए हो अहां शर्मिन्दा मत करो देखो नो बिता शिजू करे तो फिर इंसेक्स यानि कीडे मकोडे इस तुनिया में बहुत ही महतपून भूमी का निभाते हैं पर घर और फैक्टरीज बनने के कारण इनकी गिनिती दिन बादिन कम होती जा रही है इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप सब आपके आसपास रहने वाले कीडे मकोडों की गतिविदियों पर नजर रखें उनके बारे में अधिक से अधिक जानकारी पाएं और उन्हें को नुक्सान न पहुँचाएं नो बिता हम जहां रहते हैं सुनियों कहां से अब बताओ भी सुनो धीरे से जाना नहीं तो वो भाग जाएंगी समझे कितनी सारी आटलस बीटल्स और स्चेक बीटल्स है बहुत खुपसूरत धीरे तुम सोच सकते हो यह होंगी कितनी वेल सिर्फ यही पेड तो नहीं है तो कहां नहीं जा सकता है तुम समझे जियान ये दिखो बहुत सारे है अरा गार्डन कितना बड़ा है इसलिए ये इंसेक्स हमारे लिए तो सिर्ध दर्द बन गए है और ध्यान से जरा उस सरफ देखो वहाँ फ्लार गार्डन में स्वेलो टेल बटरफ्लाइस कैबिज बटरफ्लाइस और गोजैमर विंक्स भी है तुम सबके तो इतने छोटे से आंगन है इसलिए वहाँ बटरफ्लाइस तो दिखती ही नहीं होंगी है ना सुन्यों हमेशा अपनी बढ़ाई करता रहता है मुझे बहुत बुरा लग रहा है ये सुनकर पर बात तो बिल्कुल सही है मैंने सही कहा न हाँ सही कहा कितनी बुरी बात है दोरेमान मुझे इसी वक्त अपने लिए एक बड़ा गार्डन चाहिए एक बड़ा गार्डन लेकिन वो क्यों ये तो बताओ पीशन ने हमें इंसेक्स जूनने को बोला है और मेरे बास सुन्यों के तरह बड़ा गार्डन नहीं तुम सरा शान्त हो जाओ ओके अच्छा आप तुम मेरे बात सुनो तो ये बात है अपने आसपास के इंसेक्स को अब्जर्ब करना है ना तुम्हें शायद पता नहीं लेकिन सुन्यों के गार्डन में बहुत सारी बटरफ्लाईज और बीटल्स है और इसलिए तुम्हें भी बड़ा सा गार्डन चाहिए क्यों मैंने सही कहा ना हां ये बताओ क्या तो मेरी मदद कर सकते हो मेरे पास कुछ ऐसा है जिसके लिए कार्डन की कोई ज़रूरत नहीं फ्लार पोर्ड इस पोर्ड पर हर तरह की ग्रासेज और फ्लाज है तुम्हें अभी तिखाता हूँ ये देखो और अब ऐसे करो मैं भी खोलता हूँ अब क्या होगा थोड़ा सा इंतिजार करो देखो वो आते ही होंगे एक क्याबिज बटरफ्लाइ डोरेमान मुझे ये बटरफ्लाइ तो बहुत बुद्धू लगती है ये नकली फ्लार से शहद पीने की कोशिश कर रही है कोशिश नहीं कर रही दरसल उसे शहद अपने आप मिल रहा है क्या लेकिन ये तो एक पिक्चर ही है न इस बूट की पिच्चर से भी शहद निकलता है तब ही तो ये इंसेक्स को अपनी और खीच रहा है समझ गए हाँ तो अब हमें पता है कि हमारे आसपास कैबज बटरफ्लाइज हैं है ना हाँ चलो अब हम दूसरी पिक्चर को ट्राइ करें वाँ मुझे तो बहुत मज़ा रहा है देखो कितने टाइप्स की बटरफ्लाइज हैं इसका मतलब कि हमारे आसपास बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं वैसे तो यहाँ पर खेट अभी भी है लेकिन बात यह है कि धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं अच्छे अब यह बताओ कि यह क्या है यह ट्री ट्रंक है क्या कहा ट्री ट्रंक चलो अब मैं इसे भी दिवार पर लगा देता हूँ चलो देखते हैं कि अब क्या होगा अरे यह तो यहां पर आ रही है ठीक है अब मैं इसे पकड़ लूँगा यह तो बहुत गंदी है डोरे मॉन जो इन्हें पकड़ने की कोशिश करता है उसके साथ यही होता है नोबिता समझे अच्छा अब तुम क्या कर रहे हो इस ओक्ट्री को अगर तुम इस तरह से काटोगे तो इसमें से शहद निकलेगा जिससे आटलेस और ड्रोन बीटल्स खिची चली आएंगी क्या? आटलेस और ड्रोन बीटल्स आजाएंगी इनको यह बहुत पसंद है इन फ्लाइस को यह मीठा शहद बहुत ही अच्छा लगता है आओ और खालो फार यह तो सिर्फ एक ही आई है अरे बाकी कहारी यह क्या यह भी चली गई वाँ देखो डोरेमॉन कितनी सारी खमाल हो गया है ना? हाँ सुनो डोरेमॉन चलो शिजुका को यह दिखाते हैं मेरा आइडिया तुम्हें कैसा लगा? अच्छा आइडिया है शिजुका ओ नोबिता और डोरेमॉन मैं अपने गार्डन में इंसेक्ट्स टोन रही थी पर यहां मुझे एक भी नहीं मिला वो छोड़ो तुम्हें पता है मैं तुम्हें कुछ बहुत ही अच्छा दिखाने आया हूँ शिजुका क्या कहा बहुत अच्छा? हाँ बिल्कुल अगर तुम इस बोर्ड को दिवार पर चिपकाऊगी तो इंसेक्ट्स खुद चले आएंगे क्या सच में? हाँ और इसे फ्लार बोर्ड कहते हैं अरे ये तो कितना अच्छा है ना ला जब मेरे पास खुद की आटलिस बीटल होगी नहीं जियान ही शिजुका के लिए है तुम प्लीज इसे छोड़ दो चुब हो जाओ नोबिता ऐसा करता हूँ मैं इसकी आधी ही ले लेता हूँ येलो डोरे मौन वो हमारे लिए बस इतने ही छोड़ गया कोई बात नहीं नोबिता आधा काफी है वैसे भी जियान जो साइड ले गया है वो साइड फ्लास का नहीं था इसलिए परशान मत हो मुझे ये देखना है कि यहाँ इंसेक्ट कैसे आएंगे क्या मैंने ऐसा क्या कर दिया खेल छोड़ो अरे वाह ये तो एक ड्रागन फ्लाय है कोई बात नहीं अभी और बहुत सारे बोर्ट्स बाकी है ये क्या अरे ये तो मौट्स है अरे यहाँ पर अच्छे इंसेक्ट कब आएंगे चलो हटो यहाँ से भाग जाओ भागो अरे अब ये क्या है केक और बचा कुछा खाना क्या इससे भी कोई इंसेक्ट अट्राक्ट होगा अरे ये तो चीटियां है अरे यहाँ तो कॉक्रोचिस भी है भूल जाओ फ्लावर बोर्ट से कुछ नहीं हो सकता ये ता हूँ इस बोर्ट से फायदा कम मुसीबत ज़्यादा हुई शायद इस वाले बोर्ट से मुझे ज्यादा फायदा हो सकता है दोरे मौन तो फ्लार्स के अलावा दूसरी चीज़े भी होती है जो इंसेक्ट को अट्राक्ट करती है वेल ज्यादा तर बिमारी फैलाने वाले कीरे समझ गए नोबिता पता नहीं जियाद क्या कर रहा होगा हे जियाद सुनो तो मेरी बॉर्ट तो वापस कर detta बागो हाँ बागो तेड दोरे मौन यूति पुम कुछ कर नहीं सकते जल्दी बह लो धिनलास के काम कर सकते हैं चल्दी बागो डोरेमॉन इस मुसीबत से तो हम अरते मरते बचे हैं डोरेमॉन पता नहीं शिजुका किस हालत में होगी शिजुका ओ नोबितार डोरेमॉन कैसे आना हुआ ये बताओ क्या तुम्हारे यहां पर भी मदुमख्या आई थी नहीं, मेरा रूम तो बटरफ्लाई और ड्रेगन फ्लाई से भरा हुआ है बहुत बहुत शुक्रिया अरे ये तो कमाल हो गया हाँ, मुझे लगता है इस एरिया कि सारे बटरफ्लाई और ड्रेगन फ्लाई यहां इकठा हो गई है मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि इतनी सारी आ जाएंगी तो क्यों ना हम सेलिब्रेट करें? वक कैसे करूंगा? मेरे तो सारे प्लान पे पाने बिर गया जियान रुको वो स्केटबोर्ट मेरा है रुप जियान रुप जाओ धब्राओ मत मैं तुम्हें थोड़ी तेर बाद वापस कर दूँगा सुनियो ये लो ये लो ये क्या है? क्या बात है नोबिता? देखो ये तो वो फ्लार बोर्ड लगता है जो जियान ने तुमसे लिया था नहीं नोबिता गौर से देखो इन सभी पत्तियों में छेथ हो गए है सही कहा देखो ये कुकून कितना अच्छा लग रहा है बटरफ्लाइज ने अंडे दिये जो लार्वा बन गए और फिर उन लार्वाज ने लीज खाली और फिर उसके बाद वो कुकून बन गए अच्छा तो अब मैं समझ गया ये कुकून हिल रहा है लगता है कि ये बटरफ्लाइज बनने ही वाला है देखा ना लोबिता मैंने तो तुम्हें ये बात पहले ही बता दी थी जंदी करोना ये लोग यहां पर क्या कर रहे हैं मुझे नहीं पता हे तुम लोग क्या कर रहे हो जियान तुमने इस बोट को बाहर क्यो भैग दिया था भैग दिया था समझे तुम ऐसे कह भी कैसे सकते हो? कोई बात नहीं, ककून से बटरफलाई निकल कर आ रहा है, ध्यान से देखो, जरा सा इंतिजार करोगे तो तुम्हें ये सब देखने का मौका जरूर मिलेगा ये कौन देखना चाहेगा? तुमने सही कहा, मेरा होमवग पूरा हो चुका है, चलो फिर हम दोनों स्केट बोर्डिंग ही करेंगे ये ठीक नहीं है, लेकिन शिजूका, ककून देखो वाँ, ये तुम एक स्वालो टेल है, अरे वाँ ये कितना बड़ा है, वाँ, ना सुन्दर है, जरा देखो, वो ओड़ गया मुझे खुशी है कि ये बड़ा हो गया, हाँ, सही कहा, फील्स और गार्डन्स दिन पर दिन कम होते जा रहे हैं, पर तुम कोशुश करते रहो